Good morning students, today we are going to study about division. तो पेज नंबर 180 में प्रैक्टिस टाइम में ए नंबर में क्या दिया हुआ है? 4228 डिवाइडेड बाय 4। तो सबसे पहले हम क्या ले सकते हैं? 4 के टेबल में वन टाइम ले सकते हैं, 4 वन जा 4। देन हमको क्या करना है? माइनस करना है। सो 4 माइनस 4 0। अब क्या उतारेंगे? 2। अब 4 के टेबल में 2 आता है क्या? नहीं, तो हमें इस 2 को भी नीचे उतारना पड़ेगा। लेकिन जब एक साथ हम ऊपर से दो नंबरों को नीचे उतारते हैं तो हमें क्या लगाना होता है? एक जीरो लगाना होता है। देन हमें 4 के टेबल में क्या चाहिए? 22 चाहिए, तो हम क्या ले सकते हैं? 22 है क्या? नहीं, सो हम उससे छोटा नंबर लेंगे, तो क्या आएगा? 4 5 ज़ा 20। माइनस करने से 2 से 0 माइनस होगा तो 2, 2 माइनस 2 0। अब क्या उतारेंगे? ऊपर क्या बचा है? 8। 4 के टेबल में 28 आता है, कितने बार में आता है? 7 टाइम में। सो 4 7 ज़ा 28। तो इस तरीके से हम माइनस कर देंगे, तो हमारा आंसर क्या आएगा? 1057। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? 770 डिवाइडेड बाय 22। तो हम क्या ले सकते हैं 22 के टेबल में? 22 टू जा क्या होता है? 44 हो जाएगा। 22 थ्री जा क्या हो जाएगा? 66। और 22 फोर जा लेंगे तो 88। तो 22 फोर जा ज्यादा हो जाएगा, तो हम क्या लेंगे? 22 थ्री जा 66। अब क्या करेंगे? इसको माइनस करेंगे। 7 में से 6 गया तो क्या आएगा? 1। और यहाँ पे भी 7 में से 6 गया तो क्या आएगा? 1। अब क्या करेंगे हम? 0 को नीचे उतारेंगे। अब हमें 22 के टेबल में क्या चाहिए? 110। तो 22 के टेबल में 110 कहाँ आता है? कितनी बार ले सकते हैं? 5 टाइम। सो हम क्या लिखेंगे? 22 5 ज़ा 110। अब क्या करना है? इसको माइनस करना है। सो क्या हो जाएगा? 0 0 0। तो आंसर क्या है हमारा? 35। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? 9872 डिवाइडेड बाय 8। तो सबसे पहले हम क्या ले सकते हैं? वन टाइम ले सकते हैं, तो क्या हो जाएगा? 8 वन जा 8। अब क्या करेंगे हम? माइनस करेंगे। 9 में से 8 जाएगा तो 1। देन हम क्या करेंगे? 8 को नीचे उतारेंगे। अब हमें 8 के टेबल में क्या चाहिए? 18 चाहिए। तो 8 के टेबल में 18 आता है क्या? नहीं। तो क्या लेंगे? 2 टाइम ले सकते हैं, क्योंकि 3 टाइम लेंगे तो ज्यादा हो जाएगा। तो 8 टू क्या हो जाएगा? 16। तो 18 में से 16 माइनस करेंगे तो 8 में से 6 गया 2, 1 में से 1 गया 0। अब क्या उतारेंगे? 7।
अब हमें एट के टेबल में क्या चाहिए? ट्वेंटी सेवन चाहिए, तो क्या ले सकते हैं? थ्री टाइम ले सकते हैं। तो एट थ्री जा क्या हो जाएगा? ट्वेंटी फोर। अब सेवन में से फोर गया थ्री, टू में से टू गया जीरो। अब क्या उतारेंगे? टू को नीचे उतारेंगे हम। सो एट के टेबल में हमें क्या चाहिए? थर्टी टू चाहिए। तो कहां पे आता है? एट फोर जा थर्टी टू, माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा? जीरो। तो हमारा आंसर क्या है? One thousand two hundred thirty four. इसी तरीके से question number D, question number E और क्वेश्चन नंबर एफ आपको सेल्फ सॉल्व करना है। यहाँ पे आगे एक वर्ड प्रॉब्लम दिया हुआ है, how many times 976 children are going on a picnic. Picnic में टोटल कितने बच्चे जा रहे हैं? 976। They will be taken in mini bus. उन्हें किसमें ले जाया गया? मिनी बस में। If 25 children can go in one bus, अगर एक बस में 25 चिल्ड्रन आएंगे, how many buses do they need? तो उन्हें टोटल कितने बसेस की जरूरत पड़ेगी? तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? टोटल नंबर ऑफ चिल्ड्रन कितने हैं? 976। Then number of children in one bus कितना है? कितने बच्चे एक बस में जा सकते हैं? 25। सो हमें क्या निकालना है? Number of buses they need. तो कितने बसेस की उनको जरूरत पड़ेगी, कैसे निकलेगा, क्या करना पड़ेगा? डिवाइड करना पड़ेगा। सो, हम क्या करेंगे? 976 से 25, 76 को 25 से डिवाइड कर देंगे। सो, 25 के टेबल में हम क्या ले सकते हैं 97 के लिए? तो 4 टाइम लेंगे तो ज्यादा हो जाएगा, तो हम क्या लेंगे? 3 टाइम लेंगे। तो 25 थ्री से क्या होता है? 75। अब हम क्या करेंगे? माइनस करेंगे। 7 में से 5 गया तो क्या बचेगा? 2। 9 में से 7 गया तो 2। अब हम क्या करेंगे? 6 को नीचे उतार देंगे। अब हमें 25 के टेबल में क्या चाहिए? 226। तो हम क्या ले सकते हैं? 9 टाइम ले सकते हैं। तो 25 9 से क्या हो जाएगा? 225। माइनस करेंगे तो क्या आएगा? 6 में से 5 गया 1, 2 में से 2 गया 0, 2 में से 2 गया 0। तो टोटल कितने बसेस की जरूरत है? 39। लेकिन फिर भी एक चिल्ड्रन, एक चाइल्ड जो है वो बच जाएगा। सो, कितने बसेस की जरूरत है? लगभग 39 बसेस की। तो आज आपको इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है और वर्ड प्रॉब्लम की बार-बार प्रैक्टिस करनी है।